Hi friends, welcome back to ROSMMI ODISHA. Friends, आज हम rajma chawal बनाएंगे और कम ऑयल और कम मसालों में ही बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हमारा रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम rajma बनाएंगे और उसके बाद ही हम zeera rice बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हम rajma बनाते हैं। तो rajma बनाने के लिए मैंने ये rajma को रात भर भिगो के रखा था और ये rajma के साथ मैं ये आलू डाल रही हूँ और उसके साथ मैं अभी ये थोड़ा सा नमक डालूँगी और अभी हम इसको गैस में चढ़ा लेंगे और ये तीन से चार हुइसिल आने के बाद ही हम इसको निकालेंगे। तो ये देखिए, ये अभी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अभी हम इसको एक साइड में रख लेते हैं और मसाले की तैयारी करते हैं। तो मसालों के लिए मैंने ये कढ़ाई चढ़ा लिया है। अभी हम इसमें तीन से चार टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल थोड़ा सा गर्म होने के बाद हम इसमें हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे। मैंने इसमें ये प्याज का पेस्ट डाला है, ये थोड़ा सा दरदरा रखा है मैंने। तो अभी हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और इसका जो कच्चापन का स्मेल है वो निकलना चाहिए अच्छे से। और अब देखिए, ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन भी हो चुका है। तो अभी हम इसमें गार-, चॉप्ड गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली को मैंने इसमें डाला है। अभी हम इसमें टमाटर डालेंगे और इसको दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। और इसमें अभी हम काश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे वन टीस्पून, इससे अच्छा कलर आएगा। तो आप चाहो तो इसको अवॉइड भी कर सकते हो। अभी मैंने इसमें हाफ कटोरी पानी डाला है और इसमें सारे, अ, मसाले डालेंगे। तो मैंने इसमें धनिया पाउडर वन टीस्पून, जीरा पाउडर हाफ टी स्पून और हल्दी थोड़ा सा डालेंगे, हाफ टी स्पून से थोड़ा कम डालेंगे। तो चिकन मसाला मैं इसमें वन टीस्पून डाल रही हूँ। और अभी हम इसमें सॉल्ट डालेंगे, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डाल लेगा, क्योंकि rajma में हमने पहले से ही नमक डाला, नमक डाला। तो मैं वन टेबलस्पून कस्तूरी मेथी इसमें डाल रही हूँ अभी। अभी इसको अच्छे से मिक्स करके ढक लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रख रखें ताकि मसाले अच्छे से पक जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले अभी रेडी है और ये देखिए चारों तरफ से तेल भी निकल चुका है। तो अभी हम इसमें उबले हुए rajma और आलू को डाल देते हैं। आलू हम सिर्फ इसमें इसीलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमें rajma को थोड़ा सा गाढ़ा बनाना है। तो, तो इसको अभी हम अच्छे से दस मिनट के लिए ऐसे ही चलाते रहेंगे। उसके बाद rajma का जो पानी है इसमें डाल देंगे। ये पानी को हम इसमें डाल देंगे और इसको अभी हम अच्छे से बॉईल करेंगे। अच्छे से दस मिनट के लिए उबालेंगे। ये देखिए इस तरह। तो ये अच्छे से उबलने के बाद हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। अगर आपके पास फ्रेश कोरिएंडर लीव्स है तो आप इसमें डाल दीजिएगा। ये देखिए मैंने गरम मसाला वन टीस्पून से थोड़ा कम डाला है इसमें।
तो अभी हम इसको साइड कर लेते हैं। ये हमारा rajma रेडी है। तो चलिए अभी हम zeera rice बनाते हैं। zeera rice के लिए मैंने प्रेशर कुकर में ये वन टीस्पून ऑयल डाला है। अभी हम इसमें हाफ़ टेबल स्पून जीरा डालेंगे। मैं ये एक कटोरी चावल को मैंने धो के रखा था तो उसको भी मैंने इसमें डाल दिया है। अभी हम इसको दो से तीन मिनट के लिए फुल फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे और इसमें मैं एक कटी हुई ग्रीन चिल्ली भी डाल रही हूँ। अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अभी हम इसमें पानी डालेंगे। मैंने इसमें एक कटोरी चावल लिया है तो उस हिसाब से मैं इसमें दो कटोरी पानी डालूँगी। ये देखिए मैंने दो कटोरी पानी डाल दिया है। अभी हम इसमें नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही नमक डालिएगा। अभी हम इसको मीडियम फ्लेम में एक हुइसल आने तक गैस गैस पे चढ़ा के रखेंगे। ये हमारा वन हुइसल आ चुका है तो अभी हम गैस को बंद कर लेते हैं और इसको ऐसे ही थर्टी मिनट्स तक रखेंगे। मिनट्स के बाद ही इसका ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए तो चलिए अभी हम इसको निकाल देते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा rajma chawal. तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.